नमस्कार, मैं हूं आपके साथ आभा और SBT News पर आप देख रहे हैं राजस्थान की ताजा खबरें फटाफट अंदाज में। नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है राजस्थान और श्री गंगानगर हनुमानगढ़ जिले की बड़ी खबरें। किसानों से बातचीत के लिए कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर आठ दिन में तीन बार चिट्ठी लिख चुके हैं। सत्रह, बीस और चौबीस दिसंबर को लिखी गई ये चिट्ठियां उन्होंने सोशल मीडिया पर भी पोस्ट की है। कृषि कानूनों के खिलाफ किसानों के आंदोलन का गुरुवार को उनतीसवां दिन था। सरकार ने गुरुवार को एक और चिट्ठी लिखकर किसानों से बातचीत के लिए दिन और समय तय करने की अपील की। चिट्ठी में लिखा है कि किसानों के मुद्दों को हल करने के लिए सरकार गंभीर है। साथ ही सरकार ने ये भी साफ कर दिया है कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस से जुड़ी कोई भी नई मांग जो नए कृषि कानून के दायरे से बाहर है, उसे बातचीत में शामिल करना तर्कसंगत नहीं होगा। इसे एक दिन पहले यानी कि बुधवार को ही किसानों ने सरकार के पिछले न्योते को ठुकरा दिया था। उन्होंने कहा था कि सरकार के प्रपोजल में दम नहीं, नया एजेंडा लाएं तभी बात होगी। भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो जयपुर की विशेष टीम ने गुरुवार को एक लाख चालीस हजार रुपए की रिश्वत मामले में गिरफ्तार बारां से एपीओ किए गए जिला कलेक्टर और आईएएस अधिकारी इंद्र सिंह राव को जिला एवं सेशन न्यायालय में पेश किया गया, जहां एक दिन के रिमांड पर सौंप दिया गया। एसीबी टीम कड़े सुरक्षा बंदोबस्त के बीच गुरुवार दोपहर तीन बजकर तीस मिनट पर राव को पेशी के लिए लेकर आए। न्यायाधीश ने दोनों पक्षों की दलील सुनने के बाद आरोपी राव को एक दिन के रिमांड पर सौंप दिया है। एसीबी ने न्यायालय में रिमांड के पक्ष में तर्क दिया कि अभियुक्त अनुसंधान में अपेक्षित सहयोग नहीं कर रहा है। बाद में एसीबी के अधिकारी राव को लेकर एसीबी चौकी लेकर पहुंचे और पूछताछ शुरू कर दी। भीलवाड़ा जिले के जित्यास में चार दिन पहले मारपीट में घायल हुए डीजे संचालक सावनलाल जाट की बुधवार देर रात इलाज के दौरान मौत हो गई। मौत की खबर मिलते ही गुस्साए ग्रामीणों ने गुरुवार को भीलवाड़ा कोटा हाईवे पर सवाईपुर में जाम लगा दिया। इस दौरान सरकारी बसों और कारों में तोड़फोड़ की गई। वहीं ग्रामीणों का आक्रोश बढ़ता देख पुलिस को स्थिति पर काबू पाने के लिए लाठियां चलानी पड़ी। गुर्जर आरक्षण आंदोलन के प्रमुख नेता कर्नल किरोड़ी सिंह बैंसला की तबीयत अचानक बिगड़ गई। इसके बाद उन्हें जयपुर के सवाई मानसिंह अस्पताल में भर्ती कराया गया है। डॉक्टरों ने बैंसला को आईसीयू वार्ड में भर्ती किया है। कर्नल बैंसला के बेटे विजय ने बताया कि बुधवार रात उनकी अचानक तबीयत खराब हुई। सांस लेने और छाती में तकलीफ होने की शिकायत के बाद गुरुवार को उन्हें हिंडौन से सीधे जयपुर लाया गया, जहां उन्हें डॉक्टर सुधीर भंडारी की देखरेख में एसएमएस अस्पताल में आईसीयू में भर्ती करवाया गया है। यहां उनके सीटी स्कैन सहित अन्य जांच करवाई गई है। प्रतापगढ़ में गुरुवार सुबह करीब 10 बजे जिले के चकुंडा के आगे मध्य प्रदेश सीमा में सुखेड़ा कस्बे में एक ट्रैक्टर ट्रॉली पलटने से तीन महिलाओं की मौत हो गई। वहीं चौदह लोग घायल हो गए। घटना की जानकारी मिलने पर पुलिस मौके पर पहुंची, जिसके बाद मृतकों के शव को पोस्टमार्टम के लिए भिजवाया गया। वहीं घायलों को सरकारी अस्पताल में भर्ती करवाया गया है।
दिसंबर में भले ही कोरोना संक्रमण के केस राजस्थान में कम आ रहे हों, लेकिन मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने इसे हल्के में नहीं लेने के लिए चेताया है। उन्होंने प्रदेश की जनता को सोशल मीडिया के जरिए मैसेज देते हुए वायरस के नए वर्जन के प्रति सचेत रहने के लिए कहा है। मुख्यमंत्री ने पोस्ट किए अपने मैसेज में बताया कि कोरोना वायरस का नया वर्जन वीयूआई पहले से 70 प्रतिशत ज़्यादा तेजी से फैलता है। ब्रिटेन के बाद अब ये ऑस्ट्रिया, फ्रांस और बेल्जियम समेत यूरोप के कई देशों में फैल रहा है। राजस्थान में कोरोना संक्रमण के आंकड़ों में फिर उतार चढ़ाव देखा जा रहा है। गुरुवार को एक बार फिर नए मरीजों की संख्या एक हजार पार हुई। चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग की ओर से जारी आंकड़ों के मुताबिक गुरुवार को राज्य से 1001 नए कोरोना पॉजिटिव दर्ज किए गए हैं। हालांकि मौत के आंकड़े अभी स्थिर हैं। एक दिन में आठ लोगों की कोरोना से मौत हुई है। राजस्थान के सीएम अशोक गहलोत ने मोदी सरकार के मंत्री नितिन गडकरी की जमकर तारीफ की है। सीएम गहलोत ने गडकरी से कहा कि जब से आपने सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय संभाला है, आप कंटेनमेंट के साथ काम कर रहे हैं, आप कमिटमेंट के साथ काम कर रहे हैं। सीपी जोशी और गजेंद्र सिंह शेखावत ने जो समस्याएं और मांगे रखी, वही जोधपुर संभाग की मांगे हैं। जोधपुर में एलिवेटेड रोड को लेकर आप जितने विस्तार में गए हैं, उससे मैं बहुत प्रभावित हूं। गहलोत ने कहा कि आपने हमारे 25 सांसदों द्वारा उठाई गई मांगों का ब्यौरा भी रखा। आप भेदभाव नहीं करते, भेदभाव होना भी नहीं चाहिए, क्योंकि समय कभी किसी का इंतजार नहीं करता। सरकारें आती जाती रहती हैं। अखिल भारतीय चतुर संप्रदाय के अध्यक्ष एवं महंत ब्रह्मश्री योगीराज बर्फानी दादा महाराज ब्रह्मलीन हो गए हैं। महाराज ने गुजरात के अहमदाबाद में गुरुवार रात नौ बजकर पैंतालीस मिनट पर अंतिम सांस ली। महाराज को शुक्रवार को दोपहर दो बजे मेहंदीपुर बालाजी में समाधि दी जाएगी। विश्वविख्यात बर्फानी महाराज के देश विदेश में अनुयायी और आश्रम हैं। इस मौके पर देश भर के साधु संतों के आने की संभावना जताई जा रही है। राजस्थान में पत्रकारों पर हो रहे हमले की निंदा करते हुए प्रदेश भाजपा अध्यक्ष सतीश पूनिया ने बृहस्पतिवार को कहा कि राज्य में पत्रकारों की सुरक्षा के लिए सरकार पत्रकार सुरक्षा अधिनियम लेकर आए। पूनिया ने राज्य में पत्रकारों पर बढ़ रहे हमलों पर कहा कि कांग्रेस राज में लोकतंत्र के प्रहरी और कोरोना योद्धा पत्रकार भी सुरक्षित नहीं हैं। उन्होंने कहा कि जयपुर में बदमाशों के हमले में वीडियो पत्रकार अभिषेक सोनी की मृत्यु और गिरधारी पालीवाल का घायल होना सरकार की संवेदनहीनता की पराकाष्ठा है। राजस्थान के पूर्व उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट ने बृहस्पतिवार को कहा कि केंद्र सरकार को नए कृषि कानूनों को वापस लेना चाहिए। उन्होंने कहा कि अगर सरकार इन कानूनों में 15 से 18 संशोधन करने को तैयार है तो इसे स्वीकार करना चाहिए कि ये कानून ही गलत है। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता पायलट ने कहा कि केंद्र सरकार को जिद छोड़कर इन कानूनों को वापस लेना चाहिए। और अब खबरें श्री गंगानगर हनुमानगढ़ जिले की। श्री गंगानगर जिला कलेक्टर महावीर प्रसाद वर्मा ने कहा कि इंदिरा गांधी नहर परियोजना में आगामी मार्च मई 2021 में 70 दिन की नहरबंदी प्रस्तावित है। इस संबंध में पेयजल भंडारण के लिए अभी से प्लान तैयार किया जाए। जिला कलेक्टर नहरबंदी को लेकर आवश्यक तैयारियों के लिए अधिकारियों की बैठक ले रहे थे। जिला कलेक्टर ने कहा कि नहरबंदी के दौरान शहरी व ग्रामीण क्षेत्रों में पेयजल व्यवस्था बरकरार रखने के लिए जिला प्रशासन पूरी तरह से मुस्तैद रहेगा और कार्य योजना बनाकर ही नहरबंदी ली जाएगी।
पंजाब के हरिके बैराज पर पौंड लेवल तीन फीट घटने से इंदिरा गांधी नहर परियोजना में पानी की मात्रा गुरुवार को 800 क्यूसेक कम हो गई। इससे आईजीएनपी के प्रथम चरण में रेगुलेशन प्रभावित होने की आशंका है। हरिके से पानी घटते ही जल संसाधन विभाग के अधिकारी हरकत में आ गए और तुरंत पंजाब और बीबीएमबी के अधिकारियों से संपर्क किया। शाम तक पानी की मात्रा नहीं बढ़ पाई। गुरुवार को पौंड लेवल लगभग तीन फीट कम हो गया। बुधवार को इंदिरा गांधी नहर में हरिके से 9,145 क्यूसेक पानी मिल रहा था, जो गुरुवार को घटकर 8,345 क्यूसेक हो गई। श्रीगंगानगर में औषधि नियंत्रक विभाग ने अनियमितताएं पाए जाने पर नौ मेडिकल स्टोर के लाइसेंस निलंबित कर दिए। इसके अलावा दो दुकानों के लाइसेंस निरस्त कर दिए हैं। विभाग ने Saharan medical store Mamarkheda, Mahendra pharma Shri Ganganagar व प्रीत मेडिकोज कोटा से 10 एनडीपीएस दवाओं की स्वीकृति को विड्रॉ कर लिया गया है। 25 और 26 दिसंबर को राजकीय अवकाश होने के बावजूद श्रीगंगानगर में मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी कार्यालय व जिला अस्पताल का पीएमओ कार्यालय खुला रखना होगा। इस संबंध में चिकित्सा एवं स्वास्थ्य सेवाओं के निदेशक ने सीएमएचओ व पीएमओ को आदेश जारी किए हैं। मुख्य सचिव निरंजन आर्य 28 दिसंबर को प्रदेश के जिला कलेक्टरों के साथ वीसी करेंगे। इस संबंध में जिला कलेक्टर महावीर प्रसाद वर्मा ने अधिकारियों की बैठक लेकर दिशा निर्देश दिए। जिला कलेक्टर ने सभी नगर पालिकाओं के अधिशासी अधिकारियों से डोर टू डोर कचरा संग्रहण प्रबंधन की चर्चा की। श्रीगंगानगर विधायक राजकुमार गौड़ ने महात्मा गांधी राजकीय विद्यालय में विधायक कोटे से 8 लाख रुपए की लागत से बने दो कमरों और दो लाख रुपए की लागत से बने फर्नीचर का लोकार्पण किया। श्रीगंगानगर जिले के घड़साना कस्बे में रात के समय एक दुकानदार की आंखों में मिर्ची फेंककर नकदी छीनने का प्रयास किया गया। आसपास के लोगों ने दो युवकों को मौके पर दबोचकर पुलिस के हवाले कर दिया, जबकि एक युवक मौके से फरार हो गया। फरार युवक को भी पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। एसआई जियाराम ने बताया कि दुकानदार सुरेंद्र अग्रवाल, जो कि मेहताब कॉलोनी के रहने वाला है, अपनी दुकान बंद करके घर लौट रहा था। रास्ते में बाइक सवार तीन युवकों ने सुरेंद्र की आंखों में मिर्ची फेंककर नकदी से भरा बैग छीनने की कोशिश की। पुलिस ने इस मामले में मुकेश, राजेश और सुखराम को गिरफ्तार कर लिया। आरोपियों से लूट की अन्य वारदातों के बारे में पूछताछ की जा रही है। श्रीगंगानगर जिला मुख्यालय सहित जिले भर में फाइनेंसर आम आदमी को मोटे ब्याज पर रकम देकर उसका खून चूसने में लगे हैं। फाइनेंसरों से तंग आकर अनेक लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। ऐसा ही एक ताजा मामला कोतवाली पुलिस थाने में दर्ज हुआ है। पुलिस के अनुसार मधुबन कॉलोनी के विक्रम शर्मा ने रिपोर्ट दी कि उसने सेतिया फॉर्म के अमित अरोड़ा को अपने भूखंड के कागजात देकर रुपए उधार दिए थे। अब उसने अमित को तीन लाख पाँच हजार रुपये वापस लौटा भी दिए, लेकिन आरोपी उसके भूखंड के कागजात वापस नहीं लौटा रहा है। श्रीगंगानगर जिला मुख्यालय पर रोटरी क्लब श्रीगंगानगर मारवाड़ ने जे ब्लॉक स्थित महात्मा गांधी राजकीय विद्यालय में विद्यार्थियों को स्टेशनरी वितरित की। इस अवसर पर जिला शिक्षा अधिकारी हंसराज यादव, क्लब अध्यक्ष प्रमोद, सचिव अरविंद, प्रोजेक्ट चेयरमैन दीपक जैन आदि उपस्थित थे। प्रधानाचार्य रिम्पा तलवार ने रोटरी क्लब पदाधिकारियों का आभार जताया। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
तो अपने आसपास की और भी नई ताज़ा खबरों से अपडेट रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए SBT News और बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।